Subscribe कीजिए आपके अपने चैनल theultimatefoundation को and please press the bell icon for the latest update on GK, GS and GA. Hey guys, welcome to our channel theultimatefoundation. So आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ इंग्लिश का vocabulary जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये 1000 टोटल vocabulary आएंगे जो कि सीरीज में डिवीजन होगा। अभी ये पहला सीरीज है जो कि इसमें 25 वर्ड मीनिंग्स है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। सो चले हम लोग अपने फर्स्ट word meaning की ओर। हमारा पहला वर्ड है परसुएड। परसुएड एक वर्ब है जिसका मतलब होता है to convince someone to do something और टू टेक थिंग समथिंग। इसका हिंदी में मीनिंग होता है राजी करना, समझाना या मनाना। इसका Syno वर्ड आप बोल सकते हो कन्विंस, इंड्यूस। इसका Anto वर्ड है डिसुएड, डिस्करेज, राइट। इसका एग्जांपल देख लो आप सेंटेंस में कैसे यूज करते हैं हम लोग, जैसे how did you persuade your mother to agree to this, मतलब आपने माता को इस बात से कैसे राजी किया। या he would not listen to anyone who tried to persuade him to stay at home, मतलब वह किसी की भी बात नहीं मानेगा जिसने उसे घर पर रहने के लिए मनाने की कोशिश की है। सो परसुएड का एक्चुअल मीनिंग क्या है? सिंपली राजी करना, मनाना, समझाना, ठीक है। सो हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट word meaning की ओर। हमारा नेक्स्ट word meaning है कन्फाइड। कन्फाइड, कन्फाइड भी एक वर्ब है। इसका मतलब होता है to trust someone enough to tell your secrets, worries और थॉट्स, या टू बिलीव। इसका मतलब क्या है? टू बिलीव, राइट। हिंदी में इसका मतलब होता है विश्वास करना। इसका Syno वर्ड आप देख सकते हो बिलीव, ट्रस्ट टू। इसका Anto वर्ड डिस्ट्रस्ट या डिस्क्लेम। एग्जाम्पल कैसे यूज करते हैं हम लोग, like I guess we have to trust him but I wish he would stop going solo and confide in us. मुझे लगता है कि हमें उन पर भरोसा करना होगा, लेकिन मेरी इच्छा है कि वह अकेला जाना बंद कर दे और हम पर विश्वास करे। हमारा नेक्स्ट word meaning है हेस्ट। हेस्ट एक नाउन है जिसका मतलब होता है स्पीड और अर्जेंसी। इसका हिंदी में बोल सकते हो आप जल्दीबाजी करना, हड़बड़ी करना। इसका Syno वर्ड आप बोल सकते हो स्पीड, रैपिडनेस। Anto वर्ड क्या है इसका? Slow, gradual. इसका एग्जाम्पल कैसे यूज कर सकते हो आप? In her haste she slammed her shoulder against the wall, मतलब जल्दीबाजी में उसने स्टॉल से अपना कंधा पटक दिया। आप देख सकते हो इस व्यक्ति को, ये कितनी जल्दीबाजी में दौड़ के ऑफिस जा रहा है। हमारा नेक्स्ट word meaning है प्रिविलेज। प्रिविलेज एक नाउन है जिसका मतलब होता है अ राइट, एडवांटेज, फेवर और immunity specially granted to one. इसका मतलब है सिंपली विशेषाधिकार, सुविधा या सौभाग्य, ठीक है। इसका Syno वर्ड है प्रीरोगेटिव या परक्विजिट्स। इसका Anto वर्ड है डिसएडवांटेज या इनकरेक्टनेस। हम लोग कैसे यूज करते हैं सेंटेंस में इसको आप देख सकते हो।
You have a privilege to get this product at the earliest, मतलब आपको इस, इस प्रोडक्ट को जल्दी से जल्दी प्राप्त करने का सौभाग्य मिला है। आप इसको देख सकते हो, दो रेस हो रहा है, इसमें एक के रेस में बहुत सारे हर्डल्स है आप देख सकते हो, और एक का सिंपली दो इजी है, मतलब इसको क्या है, प्रिविलेज मिला हुआ है। आप देख सकते हो इसको क्या है, प्रिविलेज मिला हुआ है। हमारा अगला word meaning है पार्टली, जो कि एक एडवर्ब है जिसका मतलब होता है not completely, मतलब पूरा नहीं है, आंशिक रूप में, सम पोर्शन, राइट। इसका Syno वर्ड है पार्शियली या हाफ वे। इसका Anto वर्ड है लाइक होली, टोटली, राइट। आप एग्जाम्पल्स में कैसे यूज कर सकते हो, we have partly completed the task given to us by you, मतलब हमने आपके द्वारा दिए गए कार्य को आंशिक रूप से पूरा किया है। We have not completed, we have partly completed. He had been at least partly responsible for dashing her hopes, मतलब वह अपनी आशाओं को धराशायी करने के लिए कम से कम आंशिक रूप से जिम्मेदार था। आप देख सकते हो यहाँ पे यूज कर सकते हैं like partly cloudy sky on the Monday, मतलब देख लो पार्टली क्लाउडी है, not fully cloudy. सो हमारा नेक्स्ट word meaning है ग्लिम्स। क्या पढ़ते हैं इसको, ग्लिम्स, जो कि एक नाउन है जिसका मतलब होता है brief look, right, brief look, a fast quick look. इसका हिंदी में मतलब होता है झलक या आभास या क्षण ज्योति। इसका Syno वर्ड यूज करते हो पीक, ग्लैंस, Anto क्या है, स्टेयर, वॉच, ठीक है। एग्जाम्पल्स कैसे यूज कर सकते हैं हम लोग, like respect your parents and try to make their life easy because they won't let you see a glimpse of problem that they face. मतलब आप अपने माता-पिता का सम्मान करें और उनके जीवन को आसान बनाने का प्रयास करें, क्योंकि वे आपको उन समस्याओं के लिए एक झलक नहीं दिखाते जो वे सामना करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देख सकते हो आप, I want to show you the glimpse of my presentation, मैं आपको प्रस्तुति की झलक दिखाना चाहता हूँ, लाइक ग्लिम्स मतलब झलक, राइट। हमारा नेक्स्ट word meaning है फ्रेजाइल। फ्रेजाइल एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है समवन और समथिंग डेलिकेट, फ्लिम्जी और easy broken, that is weak, बहुत कमजोर। इसका हिंदी मतलब होता है नाजुक, टूटने फूटने वाला, बहुत ही कमजोर। इसका Syno वर्ड क्या है, फिबल या फ्रेल। इसका Anto वर्ड क्या है, ड्यूरेबल, ठीक है, फर्म। एग्जाम्पल्स यूज कर सकते हो, his body structure is extremely fragile and he is unable to handle heavy things, मतलब उसकी शरीर की संरचना बेहद नाजुक है और वो भारी चीजों को संभालने में असमर्थ है। आप देख सकते हो ये बंदा कितना ही कमजोर है। हमारा नेक्स्ट word meaning है इग्नोरेंट, जो कि एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है समथिंग और समवन लैकिंग इन नॉलेज और is stupid और रूड। इसका मतलब बोल सकते हो अनजान हिंदी में। इसका Syno वर्ड हो सकता है ऑब्ट्यूज, सैलो ब्रेन्ड। Anto वर्ड बोल सकता है वेल ऑफ, रिफाइंड, नॉलेजेबल, ठीक है। आप इसको सेंटेंस में कैसे यूज कर सकते हो, he was by no means ignorant of this, वह इस बात से अनभिज्ञ था या फिर अनजान था।
नेक्स्ट वर्ड है शिकैनरी। शिकैनरी एक नाउन है जिसका मतलब होता है यूजिंग ट्रिकरी और dishonest means to deceive और अचीव सम पर्पस, डिसऑनेस्टी और फ्रॉड, मतलब किसी धोखाधड़ी से किसी चीज को अचीव करना, राइट। इसका आप हिंदी मीनिंग देख सकते हो, इसका मतलब है हेरा फेरी या छल करना, ठीक है। इसका Syno वर्ड है इंट्रीज, मैसिनेशन या Anto वर्ड है फोर्थराइटनेस या ट्रूथफुलनेस। इसका एग्जांपल्स में कैसे एग्जांपल समझ सकते हो आप। You can smell the chicanery from a dishonest politicians, मतलब आपको एक बेईमान नेता में छल की बू आएगी। हम लोग नेक्स्ट word meaning में जाते हैं। हमारा नेक्स्ट word meaning है बेयर। बेयर एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है something that is just enough without anything extra या स्मॉल अमाउंट। इसका मतलब है मात्र या अनावृत, ठीक है। इसका Syno वर्ड देख सकते हो आप मिनिमल या लेस। इसका Anto वर्ड देख सकते हो प्लेंटी या लॉट, मतलब बहुत सारा। एग्जाम्पल्स कैसे यूज कर सकते हैं? We ate the bare food that you provided us but we are still hungry, मतलब हमने वो जो, जो छूछा भोजन, जो थोड़ा बहुत भोजन दिया था उसे खाया, बट हम लोग फिर भी भूखे हैं, ठीक है। तो बेयर मतलब क्या है? बहुत कम मात्रा में, थोड़ा सा। सो हमारा नेक्स्ट word meaning है विंट्री। विंट्री एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है characteristics of winter, specially in, specially in feeling और लुकिंग वेरी कोल्ड और ब्लिक या कोल्ड और स्नोई काइंड ऑफ लाइक बर्फबारी काइंड ऑफ, ठीक है। तो इसका हिंदी मतलब है सर्दी या शीत ऋतु का। इसका Syno वर्ड बोल सकते हो आप ब्लिक या फ्रिजिड। इसका Anto वर्ड आप बोल सकते हो चेयरफुल या हीटेड। इसका एग्जांपल्स कैसे यूज कर सकते हैं हम लोग? The weather was already growing wintry and morning frost concealed an earth saturated by autumn rains, मतलब मौसम पहले से ही बढ़ता जा रहा था और सुबह की ठंड ने शरद ऋतु की बारिश से संतृप्त पृथ्वी को जीत लिया। हमारा अगला word meaning है तेरहवां नंबर वाला, इसको बोलते हैं अनकूथ। मतलब वो एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है लैकिंग गुड मैनर्स, क्लमजी और इल मैनर्ड और अनकल्चर्ड। इसका आप सिंपली बोल सकते हो गंवार, असभ्य, मतलब बहुत ही गंवार है, जिसको कुछ मैनर्स नहीं होते, राइट। जिसको आप Syno में बोल सकते हो बुअरिश या बार्बरिक, Anto बोल सकते हो आप अजाइल या रिफाइंड, ठीक है। इसका एग्जांपल्स में कैसे यूज कर सकते हैं हम लोग? He dislike the uncouth style of the scriptures, मतलब उसने शास्त्रों की अनचाही शैली को नापसंद किया। आप देख सकते हो सी ये बैठी हुई है कुर्सी पे और बहुत ही असभ्य मैनर्स में बैठी हुई है, सो आप बोल सकते हो ये अनकूथ है, राइट। हमारा अगला word meaning है फोर्टीन्थ नंबर मैलिश। मैलिश एक नाउन है इसका मतलब होता है बैड विल और the desire to do bad things to another person या हेट एक्सेट्रा। इसका हिंदी मीनिंग है द्वेष, डाह, नफरत। इसका Syno वर्ड क्या है? एंटीपैथी या हैटर्ड या ग्रज आप बोल सकते हो। एंटी वर्ड देख लीजिए, Anto वर्ड बेनेवोलेंस या काइंडनेस।
आप एग्जांपल्स देख सकते हो इसका। Avoid the feeling of malice in your heart because they bring you pain. अपने दिल में द्वेष की भावनाओं से बचे क्योंकि वो आपको पीड़ा पहुंचाते हैं। ठीक है, सो हमारा अगला word meaning है फिफ्टींथ नंबर जीनियल, जो कि एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है is warm, cheerful, good for life और कंफर्ट या फ्रेंडली। जैसे आप हिंदी में बोल सकते हो मिलनसार या हंसमुख। इसका इसका Syno वर्ड देख सकते हो आप चेयरफुल या फ्रूटफुल। इसका Anto वर्ड देख लीजिए हॉस्टाइल या अनफ्रेंडली। एग्जाम्पल्स यूज कर सकते हैं हम लोग कैसे, what a genial person he was, मतलब वह कितने मिलनसार व्यक्ति थे। He was however genial and kind hearted, a great lawyer and a faithful minister. हमारा अगला word meaning है सिक्सटींथ नंबर वाला स्प्यूरियस। स्प्यूरियस एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है something that is not true, that is fake. उसका हिंदी मीनिंग देख लीजिए आप लोग, हिंदी मीनिंग क्या है, नकली या जाली। ठीक है, इसका Syno वर्ड हो सकता है काउंटरफीट, आर्टिफिशियल। काउंटरफीट यूज, यूज करते हैं हम लोग, काउंटरफीट करेंसी मतलब जाली नोट, आर्टिफिशियल मतलब जो नेचुरल नहीं है, राइट। Anto वर्ड देख लीजिए आप, ऑथेंटिक मतलब बहुत ही ऑथेंटिक है या जेन्युइन है, क्या है, बहुत ही जेन्युइन है मतलब बहुत सही है, उसका Anto वर्ड है। आप एग्जाम्पल्स में कैसे यूज कर सकते हो इसका, beware of spurious things for sale in the market because they can harm you. बाजार में बिक्री के लिए नकली चीजों से सावधान रहें क्योंकि वो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। ठीक है, इसका ऐसे यूज कर सकते हैं हम लोग, स्प्यूरियस थिंग्स, राइट, मतलब नकली चीजें। तो हमारा नेक्स्ट word meaning है अफेबल। अफेबल एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है a person who is friendly और easy to talk to, that is sociable, gentle and kindly या अप्रोचेबल, जो बहुत ही इजीली इससे आप बात कर सकते हो, बहुत ही अच्छा व्यक्ति, लाइक मिलनसार व्यक्ति, सुशील व्यक्ति, मित्र, मित्रतापूर्ण रखने वाला व्यक्ति। इसका Syno वर्ड क्या होता है, फ्रेंडली, ठीक है, या कर्टियस। Anto वर्ड क्या है, हार्श या एनिमी, ठीक है, जिसको हम लोग एग्जांपल्स में कैसे यूज कर सकते हैं, we must try to be affable in our lives so that we can earn a good image in the society. मतलब हमें अपने जीवन में मिलनसार होने की कोशिश करनी चाहिए ताकि हम समाज में एक अच्छी छवि पा सकें। सो हमारा अगला word meaning है एटीन्थ बेट्रोड, जो कि एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है इंगेज्ड और प्रॉमिस्ड टू बी मैरिड, ठीक है, मतलब मंगेतर या नया कोई जोड़ा, ठीक है। इसका Syno वर्ड क्या हो सकता है, अफियंस्ड या कमिटेड। इसका Anto वर्ड क्या हो सकता है, सिंगल या अनअटैच्ड। हम लोग एग्जांपल्स में कैसे यूज कर सकते हैं, the father and the mother came into the room and gave the betrothed couple their blessings. मतलब पिता और माँ ने कमरे में आकर बेटी के जोड़े को अपना आशीर्वाद दिया, ठीक है। सो मंगेतर या जोड़ा या फैन से आप बोल सकते हो बेट्रोथ्ड। अगला वर्ड है मिशेलिनी, जो कि एक नाउन है जिसका मतलब होता है अ ग्रुप और कलेक्शन ऑफ डिफरेंट आइटम्स और मिक्सचर्स। इसका हिंदी मतलब होता है मिश्रण या विविधतापूर्ण संग्रह। Syno वर्ड देख सकते हो आप, अक्यूमुलेशन या कॉन्ग्लोमरेशन।
आप Anto वर्ड देख लीजिए, यूनिफॉर्मिटी या सिंगुलैरिटी। आप एग्जाम्पल्स में कैसे यूज कर सकते हो? Miscellany of information is needed to take the correct course of action, मतलब कार्यवाही के सही तरीके को लेने के लिए सूचना के विविधतापूर्ण संग्रह की आवश्यकता होती है। So we have different kind of collections, you can say that, right? So हमारा नेक्स्ट है वर्ड गॉल, जो कि एक नाउन है जिसका मतलब होता है ईगो, रैशनेस। हिंदी मीनिंग क्या है उसका? आतुरता या अहंकार, ठीक है। इसका साइन, Syno वर्ड क्या है? एरोगेंस या ब्रेजनेस। इसका Anto वर्ड है मॉडेस्टी या रिस्पेक्ट। आप एग्जांपल्स में कैसे यूज कर सकते हो? His gall is the reason of his failure and he needs to improve it. उसका अहंकार उसकी असफलता का कारण है और उसे इसे सुधारने की आवश्यकता है, ठीक है। Like ego kind of you can say that, आतुरता, अहंकार, ईगो, रैशनेस। हमारा अगला वर्ड है स्ट्राटम, जो कि एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है अ लेयर और अ सेक्शन और अ डिवीजन ऑफ द एटमॉस्फेयर और ओशन, ठीक है। सिंपली आप बोल सकते हो परत या तह, सतह, ठीक है। इसका Syno वर्ड है ग्रेडेशन या लैमिना। आप Anto वर्ड ले सकते हो क्लॉट या वर्टेक्स। आप एग्जाम्पल कैसे यूज करते हो सेंटेंस में, आप लोग देख लो। It is made of stratum of clay, या मिट्टी की परत से बना है, या the stratum of ashes was from 50 centimetre, राख की परत 50 सेंटीमीटर से थी, ठीक है। हमारा अगला word meaning है विजेस, जिसका जो कि एक नाउन है जिसका मतलब होता है is a form और a structure of a person's face और is a person's facial expressions. इसका हिंदी मतलब होता है चेहरा या छवि। इसका Syno वर्ड लिख सकते हो काउंटेनेंस या एस्पेक्ट। इसका Anto वर्ड है रियलिटी और ट्रुथ, जो कि एग्जांपल में भी यूज कर सकते हो कैसे। John could not stop gazing at his wife's elegant visage, मतलब जॉन अपनी पत्नी के सुरुचिपूर्ण दृश्य को देखना बंद नहीं कर सका। सो हमारा अगला वर्ड है डिटर, जो कि एक वर्ब है जिसका मतलब होता है to keep someone from completing an action by giving them fear और डाउट, ब्लॉक एनी एक्शंस, जिससे किसी कार्य को रोक देना। हिंदी आप देख सकते हो इसका रोक रखना, मना करना, प्रतिरोध करना। इसका Syno वर्ड देख लो आप, एवर्ट या इंपीड। Anto वर्ड देख लीजिए आप लोग, इंसाइट या इंस्टिगेट। आप एग्जाम्पल्स कैसे यूज कर सकते हो इसका? We shall deter any activity that is detrimental to the security of the nation. हम राष्ट्र की सुरक्षा के लिए हानिकारक किसी भी गतिविधि को रोकेंगे। सो जनरली आप रोकेंगे जो है ना, आप इसमें इसके लिए यूज कर सकते हो हम लोग डेटर, ठीक है। वी शैल डेटर, ठीक है, वी शैल डेटर। हमारा अगला वर्ड है ओवरवीनिंग, जो कि एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है समवन हु इज एरोगेंट और हैज एक्सेसिव प्राइड एंड कॉन्फिडेंस, एरोगेंट।
इसका हिंदी मीनिंग है धृष्ट या आत्माभिमानी। इसका Syno वर्ड क्या है? कैवेलियर या हटी। इसका Anto वर्ड क्या है? मॉडेस्ट या अनअज्यूमिंग। इसका एग्जाम्पल में कैसे यूज कर सकते हो आप? With her overweening ego the actress expected to be recognised and flattered by everyone she met. हमारा अगला word meaning है जो कि अंतिम word meaning है स्क्रूटिनाइज, जो कि एक वर्ब है जिसका मतलब होता है to look at something very closely और वेरी केयरफुली एग्जामिन। इसका हिंदी मतलब होता है जांचना या देखना। इसको आप Syno में यूज कर सकते हो एनालाइज या डिसेक्ट। Anto वर्ड क्या है? नेग्लेक्ट या फॉरगेट। आप एग्जाम्पल में कैसे यूज कर सकते हो इसका? They have tried to scrutinise the problems very closely. उसने, उन्होंने समस्याओं को बहुत बारीकी से जांचने की कोशिश की है। या Shyam has been scrutinised by the income tax officer. Shyam की जांच आयकर अधिकारी ने की। ठीक है, thank you so much guys for watching this video. So मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहूँगा कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सो that हम लोग फ्यूचर में बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट ला सकें। हम लोग काफ़ी मेहनत कर रहे हैं और आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, सो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching.